जार्खन समाचार जार्खन के पर्थम मुख मंत्री बाबुलाल मरंडी कुरुना से संक्रमिन जार्खन के पर्थम मुख मंत्री और भागते जन्ता पाटी के नेता बाबुलाल मरंडी कुरुना वाइरस से संक्रमित हो गया है उन्होंने ट्विट करके सुक्रवार को यह जनकारे दी छट्टी जेपीस्जी के सफल उमीद वारो को नोटिस जारी जार्खन हाई कोट के जस्टीस एसके द्विदी की अदालत में छट्टी जेपीस्जी सिविल शेवा के परिणाम को चुनोती देने वाली कई यह चेकाओं पर सुनवाई हुई है सुनवाई के बाद अदालत में सभी चैनी 326 अवियाति को पर्तिवादी बनाते हुए उन्हें नोटिस जारी करने का निर्देश दिया है नोटिस की आम सुचना जारी की जाएगी और समाचार पत्रों में इसका प्रकासन भी क्या जाएगा सुनवाई के दुरान अदालत को बताया गया कि छटी जेपेशी परिक्षा और परिनाम को चुनोती देते हुए 32 यचिकाओं हाई कोट में दाकिल की गई है इस पर कोट ने सभी मामलों को एक साथ प्रेक कर सुनवाई करने की बात कहत्य हुए अगली सुनवाई के लिए 11 ओमर की 33 निरादित की गई है सुनवाई के दुरान भरिय अधिवक्ता अजित कुमार और विकास कुमार के और से आदालत को बताया गया कि जेपेशी ने अंतिम परिनाम जारी करने में गड़वड़ी की है पेपर वन के क्वालिफाइंग मार्स को भी प्रपातांक में जोड दिया गया है उनकी और से एक हस्तचे प्याज का दाखिल गर चैनिर सभी अप्यार्थियों को परतिवादी बनाने की मांग की गई है जिसे आदालत ने स्विकार कर लिया है आप डाग घर में मोबाईल वर्ट टिवी रिचार्ज की हुई शुरुवाद डाग विभाग की और से लोगों को एक छट की निशे सभी सेवाए पुपलब कराने के लिए डाग घरों में भी कॉमन सर्विस सेंटर की अस्तपना की जा रही है पहले चरण में जुमरी तलया के डाग घर में मोबाईल वर्ट टिवी रिचार्ज के साथ कॉमन सर्विस सेंटर की शुरुवाद की गई है अब ड्राविंग लाइसेंस बरवना हो या रासन कार्ड में नाम जुरुवाना हो इसके लिए परिवहन विभाग और आपुर्ती विभाग जाने की जवरत नहीं होगी इसी विदेक पर हैमंद ने कहा किस दिशा में देश को लिए जाना चाते हैं परदान मंत्री जारखन के मुक मंत्री हमन सोरे ने किरसी सुदार विधायकों के पारित होने को देश के संगे ढाचे पर सबसे बड़ा हमला बताया है और कहा कि उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि परदान मंत्री नरेंद मोदी कि इस दिशा में देश को ले जाना चाते हैं बिहार के बाद जारखन में भी इस्कूल खोलने के तयारी जाने क्या है सिक्चा विभाग का प्रस्ताव बिहार के बाद अब जारखन में भी इस्कूल खोलने की तयारी सरकार की और से सुरू हो गई है प्रारम में लेकर 12 तक के बच्चों को सिमित संक्रा में consultation के लिए इस्कूल जाने के लिए वीचार क्या रहा है हलांकी निजी इस्कूल ने कोरोना भेक्षिन आने तक इस्कूल नहीं खोलने की अपिल किया है जारखर में कोरोना संक्रवन के गिरते गराब को देखते हुए राज्य सरकार इसकोलों को खोलने पर विचार कर रही है सिक्षा विभाग के दोवारा तयार प्रस्ताव के रुसर इसकोलों में कोरोना से बचाव के लिए सारे परबंद मी किये जाएंगे और बच्चों को गार्चेन की हनुमती पर इसको जाने के हनुमती दी जाएगी सिख्छा विभाग के इस प्रस्ताव पर सरकार विचार कर रही है तीन IAS पदादिकारियों का बदला परभार बिने कुमार चोवे को मिली नहीं जिम्मेदारी जारखन के तीन IAS अधिकारयों का परभार बदल दिया गया है इन में से IAS पदादिकारी जितंदर कुमार सिंग बिने कुमार चोवे शामिर है IAS पदादिकारी जितंदर कुमार सिंग उद्योग विभाग के निदेशक की रूप में नहीं जिम्मेदारी दी गई है पूर में वे इसी पज़ पर परभार में थे इसके आलावा जितंदर कुमार सिंग के पास उच्च सिक्षा बिबाग का भी परभार था जिससे उनको मुक्त कर दिया गया है इसके आलावा बिने कुमार 24 को गिरेटर राची की भी जिमेदार दिती गई है परधान मंतर नरेंदर मोधी बोले किसानों से हमेशा जूट बोलने वाले कुछ लोग उनके कंधों पर रखकर बंदुक चला रहे हैं के तैवा के दो आतंग की धेव जमू कस्मिरिक अनंतनाग में गुरुवार साम को सुरूवी मुत्भेड में सुरक्षा बलो ने लसकर ये तैवा के दो आतंगवादियों को मार गिराया है पुलिस ने बताए कि हत्यार वो गुला बारो आदी बरामत किये गये हैं और तलासे अभ्यान जारी है इससे पहले तराल में गुरुवार को एक आतंगवादी मारा गया और बढ़गा में आतंग की हमले में सियार पी अब जबान सहीद हो गया था राहुल गांधी बोले गलत जीएश्टी ने लगू उद्योग नश्ट कर दिये अब किर्सी कानून किसानों को गुलाम बनाएंगे इससे पहले राहुल गांधी ने कहा था मोधी सरकार के प्राथ्मिक तायें किसानों और मजदूरें से बात करके उनकी समस्चाओं का समाधा निकालने के बजाए प्यार में लगे हैं बारुदी सुरंगों को पता लगाने वाले चुहे को ब्रिटेन में मिला स्वर्ण पतर खबर सुनके आपको बड़ा ही अच्पटा और अत्रंग लगेगा तो चलिया आए डालते हैं खबर पर थोड़ी परकास ब्रिटेन की वेटनरी चैरेटी करने वाली संस्था पीडी ऐस एने एक अफ्रीकी चुहे मेगवा को बाहुदुरी और करतव के अपरती शमर्पन को लेकर स्वर्ण पदक से सम्भानित किया है बेल्जिया में पंजीकरी चैरेटी संस्थान एपी ओपी ओद्वारा प्रसिक्षिर मेगवा ने कमबोडिया में 49 बारुदी सुरंग और 28 बिसफटों को पता लगाया इस अवार्ड से सम्भानित 30 पसुओं मेगवा पहला चुहा है यूपी के सरकार योगी आधितनात बोले योन उत्पेडन करने वाले अपराधियों के पोश्टर 14 है पर लगायेंगे उतर परदेश के सरकारी परवक्ता के मुताबिक मुकमंतर योगी आधितनात ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि ओपरेशन दुरचारी योन उत्पेडन और महलाओं के खिलाप अन्याय अपराद करने वाले अपरादियों के पोस्टर परमुक चोराहे पर लगाये जाएंगे बकोर परवक्ता मुकमंतर योगी ने ये भी कहा कि ऐसे अपराद में सामिल आरुप्यों को महला पुरिजवा दंडित किया जाना चाहिए बंगार के मुकमंतर ममता बैनेर जी बोली हम कोराना वायरेस को लोगडाउन में रखेंगे और इस साल दुर्गा पुजा आयोजीत करेंगे बनेर जी ने राज की करीब 37 हजार पुजा समितियों को 50-50 हजार अनुदान देने की घोसना की समितियों को बिजली भी ने 50% छूट का भी ऐलान हुआ है ख़वर है बिहार से 28 अक्टूबर से 7 नमंबर के दौरान 3 चर्णों में होंगे बिहार बिधान सबा चुना चुना आयोग ने बिहार बिधान सबा चुना 28 अक्टूबर से 7 नमंबर के दौरान 3 चर्णों में कराने की घोसना की है जाकि मतदान 10 नमंबर को होगी मुख्य चुना आयोग सुनील अडोरा ने बताया कि अठाज अक्टूबर को 71 सीटों में 3 नमंबर को 94 सीटों और 7 नमंबर को 78 सीटों पर मददान होगा पी-म फसल विमा योजना फसल खराब होने पर किसानों को नहीं होगी टेंसन सरकार देगी आर्थिक मदद अक्सर जादा बारिस होने या सूखा पढ़नी जैसी प्राकृतिक अबदाओं के चलते फसलों को बहुत नुक्षान होता है जिसका खामेजना किसानों को भरना पड़ता है उनकी लागत ना निकलने के साथ उन्हें क्रिशी के लिए लिए लोन की अदागाई की टेंसर रती इसी समय से को दूर करने के लिए सरकार की ओर से प्यम फसल बीमा योजना चलाई जा रही है जिसके तहत अब फसलों का बीमा होगा जिसमें किसी तरह का नुक्षान पर सरक उनकी विद्य साहिता दी जाएगी इसमें सरकार की ओर से अधी सुचित फसल में से किसी भी नुक्सान पर धनरासी मिलेगी इस स्किम का मकसद किसानों के क्रिशी के आधोनिक पद्दत्यों को अपनाने के लिए प्रोचाहित करना और उन्हें आसानी से क्रिशी छेत्र में अचार सहीता का खौप, CM सिवराज ने लेप्टोप वित्रन प्रोग्राम में ही किया किसान कल्यान योजना का एलान किया, करिकरम प्रतिभावन स्टूडेंट को लेप्टोप वित्रन का था, लेकिन CM सहाइब हडवड़ी में इसमें किसानों से जुड़ी अहम घोशना कर दी मद्य पर्दिष सरकार मुख मतरि स्वराज सिंग जोवान ने किसान, कल्यान योजना के तहत किसानों को हर साल 4000 रुपिय देगी प्रधान मंतरी मतरि से संपिता योजना के तहत मच्छवारों की आई दोगुनी करने का लक्ष है प्रधान मंत्री मत्री से संपिता योजना 2020-21 से मचवारों वो मत्री से पालोगी कि आई को दूगुना करने और रोजगार सिर्जित करने का लक्षे ताई किया गया है योजना के माध्य से उन्हें समाजिक और आर्थिक जोखिम से सुरक्षा परदान की जाएगी समाजिक और के लाभार्थियों को कुल लागत 40% धन्रासी तक अनुसुची जाती जन्जाती के लाभार्थियों को कुल लागत 60% धन्रासी अनुदान के रूप में सासन की ओर से परदान की जाएगी यह धन्रा से DBTL के माध्यम से लाभार्तियों के खाते में सीधे हंस्तात्रित की जाएगी गांधी जैन्ती को बनाए रोजगार दिवस खूपदे रिन अंजान उत्तरपरदेश खादी तथा प्रदोगिक बोड के उपाध्यच राम गोपाल उर्थ गोपाल अंजान गुरुवार को मंडली समिक्षा करके रोजगार और प्रदोगिक के लिए रिन वित्रन और प्रसिक्षन कारिकरम लेट लतिपे पर नराजगी जताई उन्होंने कहा कि अधिकारिक जादा से जादा लोगों को रोजगार और ग्रामोध्यों के लिए रिन उपलक्त कराए गांधी जैन्ती को रोजगार दिवस बनाए इस दोरान उन्होंने जहां माटी कला के 15 लागवर्तियों को निशूल के विद्यूत चलित चालक परदान किया महिलाओं के कोशल विकास परिस्ट्रिक्षन के समापन पर उन्होंने प्रमान पत्र वित्रित किये तथा काम और रोजगार परदान करने वाली तीन एकायों को प्रोचाहन राज़िक्रिक्री के जिक परदान किये अगले महिने से नई ट्रेन चलानी के तैयारी में रिल वे तहवारों पर घर जाना होगा आसान बिहार का खास द्यान क्या आप जार्खन बिहार के निवासी हैं काम के सिलसले किसी दूसरे राज्य में निवास करते हैं और पर पर अपने घर आना चाहते हैं तो यह ख़वर आपके लिए खास है जी हाँ भारते रेल कोरोना काल में सभी स्वास्त प्रोटोकल को ध्यान में रखते हुए चलाई जा रही ट्रेनों की संख्या में अगले मा और बढ़ोत्री करने की योजनाग पर काम कर रही है जाहनकारी के अनुसार तेवार के दरण अक्टूबर और नौंबर की संभावे त्यात्रिस को देखते हुए व्यवस्तमन रूटों पर लगबग असी नई ट्रेने चलाने जा रही है आपको बता दे कि इन दो महिनों में तसहरा, दिवाली, नवरात्री, भाई दोज, छट जैसे तेवार पड़ रहे हैं SBI में कैस डिपोजिट पर लगता है चार्ज, जाने विट्रॉल पर क्या है बैंक का नियम State Bank of India कई सुविधाओं के लिए ग्रहांकों से चार्ज वसूल आते हैं ग्रहांकों को इनके बारे में कम ही जानकारी होती है SBI कैस डिपोजिट से लेकर कैस विड्रॉल पर ग्रहांकों से कुछ पैसे लेते हैं देश का सबसे बड़ा सरकारी बैंक ग्रहांकों से एक तरी लिमिट के बाद कैस डिपोजिट और विड्रॉल पर चार्ज वसूलता है अगर कोई ग्रहांक 23 सीमा से जादा बार एकाउंट से पैसे निकासी करता है तो उसमें 50 रुबे का चार्ज लिया जाता है ही नहीं इसके साथ ही GSTB देना होता है SPI के अनुसार 1 अक्रूबर 2019 के बाद यह विवस्ता लागू है कर्ष माफी योजना का दूसरा चरण इंदोर में 8403 किसानों के खाते में आएंगे 56 करोड परदेश में विधान सबा उपचुनाउत के पहले भाजपा की सिवराज सरकार ने कॉंग्रेस की कमलनात सरकार के समय सुरू की गई जै किसान क्रिसी रिन माफी योजना के दूसरे चन को अपना लिया है इसलिए अब बचे हुए किसानों में से नियमित क्रिसी रिन खाते वाले किसानों का 50,000 रुपे से लेकर एक लाग तक का कर्च माफ किया जाएगा इंदोर जिल्यों में ऐसे 8403 किसानों का कर्च माफ होगा इसके लिए सासन की ओर से 56 करोड रुपे की रासी आई है इसके लिए जाएगा